नमस्कार दोस्तों आज हम इस विडियो में Infinix GT 10 Pro vs. Infinix GT 20 Pro 5G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दिसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो 10 Pro में 6.4 इंच जबकी GT 20 Pro 5G में 6.47 इंच की लेंख मिलती है विडि की बात करें तो 10 Pro में 2.98 इंच जबकी GT 20 Pro 5G में 2.97 इंच की विडि मिलती है जो की सेम जैसी ही है, बात करें थिकनेस की तो दोनों फोन में सेम ही, 0.32 इंच की थिकनेस मिलती है, अब बात करते हैं वेट की तो, 10 Pro में 187 ग्राम्स जबकि GT20 Pro 5G में 194 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो की 10 Pro से ज्यादा है, चलिए, अब हम डिस्पली की तुलना कर एंट बात करें तो दोनों फोन में सेम ही, AMOLED की दिस्पले मिलती है, आसपेक्ट रेशियो दोनो फोन में सेम ही, 20 रेशियो ना मिलता है, डिस्पले साइस की बात करें तो, 10 Pro में 6.67 इंचस जबकि GT20 Pro 5G में 6.78 इंचस मिलती है, डिस्पले रेजुशन 10 Pro में 1080x2460px FHD+, और GT20 Pro 5G में 1080x2436px FHD+, मिलता है Screen to Body Ratio 10 Pro में 85.85 प्रतिशत जबकि GT20 Pro 5G में 88.24 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो 10 Pro में 403 pixel प्रतिश जबकि GT20 Pro 5G में 393 pixel प्रतिश मिलती है अब देखते हैं Display के अन्य Features यानि विशेशताएं की जो की Mobile Phone का महत्वपूर्ण हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा Features Camera की दोस्तों, सबसे पहले बात करें Main Camera की तो 10 Pro में 3 Camera देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Macro Camera और आखे में Depth Camera देखने को मिलता है और GT20 Pro 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 3 Camera देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Depth Camera और आखे में Macro Camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो दोनों फोन में 11 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते है अब बात करें फ्रन्ट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो 10 प्रो में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की 4 different features मिलते है और GT20 Pro 5G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 5 different features मिलते है आए अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करें तो 10 Pro में Mali G77 MC9 जबकी GT20 Pro 5G में Mali G610 MC6 मिलता है चिपसेट की बात करें तो 10 Pro में MediaTek Dimensity 8050 MT6893 और GT20 Pro 5G में MediaTek Dimensity 8200 Ultimate मिलता है बात करें RAM की तो 10 Pro में 8GB की RAM मिलती है जबकी GT20 Pro 5G में 2 option देखने को मिलता है जिसमें 8GB 12GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो दोनों phone में same ही 256GB storage मिलती है expandable memory की बात करें तो 10 Pro में up to 1TB जबकी GT20 Pro 5G में नहीं है operating system की बात करें तो 10 Pro में Android V13 जबकी GT20 Pro 5G में Android V14 देखने को मिलती है battery की बात करें तो दोनों phone में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो 10 Pro में 2 colors जबकी GT20 Pro 5G में 3 colors option मिलते है सब information देखने के बात करें price की तो 10 Pro में एक ही variant देखने को मिलता है जो कि 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 24,990 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें GT20 Pro 5G की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते हैं जो कि 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 28,890 रूपीज 12 GB RAM 256 GB storage के साथ 26,990 रूपीज में मिलते हैं दोस्तों अब बात करते हैं prans and cons यानि की फायदे और नुकसान की तो Infinix GT10 Pro में 8 फायदे और 6 नुकसान देखने को मिलता है जबकी बात करें Infinix GT20 Pro 5G की तो उसमें 8 फायदे और 7 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है Main camera में दोनों फोन सेम ही है Front selfie camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में GT20 Pro 5G आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Moto G84 है दुसरा Vivo T2 Pro 5G है तीसरा Samsung Galaxy F34 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर phone की बात करें तो उसमें Poco X6 5G है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी प्रेयर दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो क्रप्यार से like, share और subscribe करना न भूले